दोस्तों नमस्कार, मैं अनिरुद्ध चौहान, स्वागत आप सभी का Gaam Guhaand में। kairana loksabha को लेकर चर्चाएं तेज हैं, चारों तरफ kairana loksabha की जिक्र हो रही है। Pradeep chaudhary को दोबारा फिर भारतीय जनता पार्टी ने टिकट दे दिया है, अभी तक मौजूदा सांसद हैं। वहीं दूसरी तरफ इंडिया अलायंस ने Iqra Hasan को प्रत्याशी बनाया है। अब ऐसे में जो युवा है और जो एजुकेटेड युवा है उनसे ये जानने की कोशिश करेंगे उनको क्या लगता है, वो इसके बारे में क्या सोचते हैं, क्या भारतीय जनता पार्टी ने जो टिकट दिया है वो टिकट देकर सही निर्णय लिया है, समाजवादी पार्टी का निर्णय कैसा है। और Manish Chauhan को जो लेकर बातें हो रही थी कि Manish Chauhan का टिकट होना चाहिए था, युवा हैं, जोशीले हैं, अच्छे भाषण भी देते हैं और यहाँ तक कि फ़ोन भी कर देते हैं। वहीं Pradeep chaudhary जी के लिए शिकायत ये है कि क्षेत्र में नहीं आए और काम नहीं कर पाते, मोटरसाइकिल तक नहीं छुड़वा पाते। तो ऐसे में जो हमारे साथ में राणा जी हैं और उनसे बात करेंगे, उनको क्या लगता है, किस तरीके से सोचते हैं और kairana loksabha पर इनका खुद का क्या विश्लेषण है। नमस्कार राणा जी।
नमस्कार अनिरुद्ध भाई, आपका स्वागत पहले तो बहुत बहुत।
जी।
आप जो है इस विषय पे चर्चा कर रहे हैं और विषय वैसे बहुत महत्वपूर्ण है कि टिकट, ये महत्वपूर्ण नहीं है कि टिकट किसका हुआ, ये महत्वपूर्ण नहीं है।
हम्म।
महत्वपूर्ण ये है कि जनता जो अब की बार जब वोट मांगने के लिए आएगा अपने यहाँ पे कोई भी चुनाव हुआ, अ, प्रत्याशी, तो उससे क्या मांग करेगी, किस विषय पे मांग करेगी, किस विषय पे उनसे बात करेगी, ये महत्वपूर्ण है।
हम्म। हम्म।
प्रदीप को च-, अ, टिकट दे दिया गया या Manish Chauhan जी को टिकट नहीं दिया गया, ये ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है।
हम्म। तो आपके अनुसार क्या महत्वपूर्ण है?
दोनों मेरे अनुसार महत्वपूर्ण ये है कि जब जो यहाँ से चुन के सदस्य जाता है, वो सांसद जो चुन के जाता है वो लोकसभा के अंदर आपके कितने मुद्दे उठाता है, वो कौन है और हम किस मुद्दों पे उसको वोट दे रहे हैं, वो महत्वपूर्ण है।
हम्म। हम्म।
क्योंकि, आ, पिछले कई सालों से जो है हवा चली हुई थी बीजेपी की, हमें धर्मवाद के मुद्दे पर दिया, राम मंदिर के मुद्दे पे हमने वोट दिया, हमने 370 के मुद्दे पे वोट दिया। क्या हमने कभी सोचा है, कभी प्रदीप जी यहाँ पे सांसद रहे, कभी हमने उनसे ये चीज़ पूछी है कि शिक्षा का स्तर कितना बढ़ा, बढ़ाया आपने?
हम्म। हम्म।
हमने कभी उनसे ये पूछने की कोशिश की है कि स्वास्थ्य के लिए आपने क्या किया है? ये बुना-, बुनियादी जड़ होती है हमारे किसी भी देश को थामने के लिए, किसी भी प्रदेश को थामने के लिए बुनियादी चीज़ें होती हैं।
हम्म।
तो उस मुद्दे पर कितनी बातें की। ये बात अलग है कि Manish, अ, चौहान जी ने, जैसा आपने कहा कि वो काम कर देते हैं, किसी की मोटरसाइकिल पकड़ी गई रात को, रात को उससे कॉल किया आपने कर दिया। मुझे ऐसा लगता है कि किसी भी अच्छे पद पे बैठे हुए व्यक्ति के ये कार्य नहीं होते हैं।
हम्म।
उनके कार्य होते हैं कि वो अपने समाज को बेहतर दिशा की तरफ लेके जाएं, जहां से वो चुने गए हैं, जिस कॉन्स्टिट्यूएंसी से वो चुन-, चुने गए हैं, उन लोगों के लिए एक अच्छा ऐसा प्रयास करें, ऐसा काम करें कि जिसको लोग याद रखें। ऐसे काम पे हमने वोट देना चाहिए।
हम्म।
अब सबसे बड़ी बात यहाँ पे आती है कि अगर हम स्कूल्स की बात करें, प्राइमरी स्कूल्स की बात करें, क्या व्यवस्था है? आप बताइए, आपके गांव में एक प्राइमरी स्कूल है, कितने बच्चे पढ़ते हैं उस प्राइमरी स्कूल में?
हम्म।
टीचर कितने हैं प्राइमरी स्कूल में? कभी कभी ये सवाल जनता क्यों नहीं कर पा रही है?
पचास पचास मुश्किल होंगे बच्चे।
किसान का बच्चा पढ़ नहीं पा रहा है, मजदूर का बच्चा नहीं पढ़ पा रहा है।
हम्म।
फिर हम आरक्षण की बात करते हैं लोगों को बीच में जाके, क्या आरक्षण होना चाहिए, नहीं होना चाहिए। तो हम शिक्षा का स्तर बेहतर नहीं कर पा रहे हैं, कोई सी सरकार नहीं कर पा रही है। तो सरकारें तब बनती हैं जब हम किसी कॉन्स्टिट्यूंसी से किसी को भी चुन के भेजते हैं। वो लोग वो लोग अगर अंदर जाके उस चीज़ की आवाज़ उठाएंगे तो क्यों नहीं होगा वो काम। तो मैं तो सबसे बड़ा सवाल यही मानता हूँ किसी चीज़ के भी लिए कि अगर हम किसी को भी वोट दे रहे हैं तो अब की बार मेरा तो सबसे मानना यह है, हम एक कैंपेन भी चला रहे हैं, समाज विकास अनुसंधान सभा से मैं जुड़ा हुआ हूँ, उसका मैं सदस्य हूँ। तो हम एक कैंपेन चला रहे हैं कि अब की बार जब आपके घर पर, आपके गांव में कोई भी प्रत्याशी वोट मांगने के लिए आता है तो आपका सबसे पहला जवाब क्या होना चाहिए, आपका सवाल क्या होना चाहिए, और क्यों आप उनको पैसे दे रहे हैं? एक एक ये अभी एक मुहिम चलाई गई है कि आपको ये, आप उनको दान दीजिए, ये दीजिए, वो दीजिए। क्यों आपको दान? मुझे नहीं लग रहा है कि क्या दान देने की आवश्यकता है उन लोगों को जब वो समाज के लिए काम कर रहे हैं।
हम्म।
क्यों जरूरत पड़ रही है लोगों को लाखों लाखों रुपए इकट्ठा करने के उनके लिए? आज सरकार इतने बड़े एसबीआई को डेटा छुपा रहा है इन सारी चीज़ों के लिए, कितने बॉन्ड दे दिए गए, आप लोग दिए जा रहे हैं, दिए जा रहे हैं पैसा। क्या भला कर रहा है वो उन पैसों से आपका? उसके पास तो पैसे की पहले ही कमी नहीं है, सरकार उसको खर्चा दे रही है। एक बार सांसद कोई बन जाता है तो आपको पता है कितनी सैलरी उसकी आती है, उसका जीवन चलता है अच्छे से, उसकी पेंशन आती है, जितनी बार वो सांसद बनता है उतनी बार उसकी पेंशन आती है, उसको सैलरी अलग से मिलती है, सरकारी सुविधाएं अलग से मिलती है। क्या जरूरत पड़ रही है लोगों को उसको चंदा इकट्ठा करके देने की? हमें सवाल, बुनियादी सवालों पर उससे चर्चा करनी चाहिए। हमें पूछना चाहिए कि सरकारी स्कूल अच्छे क्यों नहीं हुए? आप पाँच साल रहे, आप दस साल रहे, आपने दस साल में कितने सरकारी स्कूल में जाके आपने ये पता किया कि यहाँ पे पढ़ने की व्यवस्था कैसी है, बच्चे कैसे नीचे बैठ रहे हैं, यहाँ की छतें कैसी हैं, यहाँ पे स्कूल। मैं अपने गांव की हालत बताता हूँ, हमारे गांव के स्कूल में पंखे तक नहीं है।
आपकी विधानसभा कौन सी है?
मेरी विधानसभा kairana विधानसभा में हूँ और बीजेपी सरकार से जो मेरे बुनियादी सवाल थे पिछले पाँच सालों में, जो लोगों ने वोट किस बात पे किया था, वो लोगों ने वोट किया था धर्मवाद के बात पे, कि धर्मवाद से देश नहीं चलता है। देश,
विधानसभा लोकसभा आपकी kairana, विधानसभा Gangoh.
हाँ जी, विधानसभा मेरी Gangoh है, जिससे माननीय किरत चौधरी जो है अभी वर्तमान में बीजेपी पार्टी से ही हैं, वो विधायक हैं, वो भी अच्छे माने जाते हैं, एक कॉल पे काम कर देते हैं।
विधायक है जी।
पर सवाल आके वहीं पर रुकता है कि बुनियादी चीज़ों पर काम नहीं कर रही है।
हम्म।
और इन लोगों की हिम्मत नहीं हो रही है अंदर जाके वहाँ पे इन बातों को उठाने के लिए। मैं ये जान पूछना चाहता हूँ माननीय किरत सिंह जी से भी, माननीय प्रदीप जी से भी, कि आप लोगों ने शिक्षा के क्षेत्र में, स्वास्थ्य के क्षेत्र में जो बुनियादी सवाल हैं लोगों के, उनके क्षेत्र में आप लोगों ने क्या किया? और लोगों ने अब की बार वोट मांगने आएंगे तो आप अपने बच्चे को सामने खड़े करना कि मैं इसको कहाँ पे पढ़ाऊँ, बताओ मुझे। सरकारी प्राइवेट स्कूल में इतनी सारी इतनी फीस हैं, इतना सारा बस्ता बांध के देते हैं, मेरे तो बच्चे नहीं पढ़ पा रहे हैं ना उसमें। वहाँ पे
किसानों की वैसे ही हालत खस्ता है।
किसानों की हालत खस्ता है, किसानों पे तो कोई बोल ही नहीं रहा है आज के दौर में, बात ही करना नहीं पसंद करता है किसानों की। और बीजेपी वालों की तो मजबूरी बन गई कि वो अगर पक्ष भी कर रहे हो, मैं नहीं, मुझे नहीं पता है कि प्रदीप उस प्रदीप माननीय प्रदीप जी जो है उसके पक्ष में है या विपक्ष में है, पर वो बोल नहीं सकते क्योंकि वो पार्टी से बंधे हुए हैं। जब आपकी बोलने की आज़ादी अगर आपकी छीन ली गई है किसी पार्टी, अगर आपकी कोई पार्टी बोलने की आज़ादी छीन ली तो कहाँ का लोकतंत्र है? लोकतंत्र क्या होता है? लोकतंत्र वो होता है जहाँ पे आपको लोगों की बातों को सुना जाए, लोग अपनी बात आके कह सकें। आपकी बातें तो कहीं सुनी नहीं जा रही है। और सत्ता परिवर्तन जरूरी है देश के अंदर। सत्ता परिवर्तन इस वजह से जरूरी है कि अगर एक ही सत्ता लगातार चलती रहे तो उसके अंदर जो है एक घमंड हो जाता है, फिर वो अपनी मन मन मनमानी करती है, जैसे कि बीजेपी आज के दौर में कर रही है।
तो आपको अब क्या लगता है, दोनों जो प्रत्याशी आए हैं Iqra Hasan और Pradeep chaudhary, कौन ज़्यादा अच्छा रहेगा जो स्वास्थ्य की बात कर सके, किसानों की बात कर सके, रोज़गार की बात कर सके, शिक्षा की बात कर सके, क्षेत्र के विकास की बात कर सके?
देखो, वैसे तो दोनों पढ़े लिखे अच्छे हैं, Iqra जी भी जो है बहुत अच्छी पढ़ी लिखी हैं और Pradeep chaudhary जी भी अच्छे हैं, पर Pradeep chaudhary जी पिछले पाँच साल रहे हैं, उन्हें तो बात नहीं की है उस विषय पे। बात करनी
केंद्रीय विद्यालय बनवा दिया शामली में, अपने गांव में, अपने गांव में छह बीघा ज़मीन देकर, खुद की ज़मीन देकर इंटर कॉलेज भी बनवा दिया।
केंद्रीय विद्यालय बना दिया, उसके लिए बहुत, हाँ, उसके लिए उनको बहुत बहुत बधाई। अच्छा काम है, एहसान नहीं किया ना उन्हें कोई जनता पे, उसको काम था, उसको काम करने के लिए भेजा गया था वहाँ पे, इसके लिए कोई एहसान नहीं किया उन्हें हम पे कि एहसान कर दिया कि ये काम करा दिया। उसको चुन के जो हम लोगों ने भेजा था वो किस वजह से भेजा था? इसी वजह से तो भेजा था ना कि हमारी बुनियादी स्थिति पर काम करेगा। तो ये कोई एहसान का काम नहीं है। पर ऐस बात यह है कि अब जो नए प्रत्याशी आएंगे वो किन मुद्दों पे बात करते हैं। जैसे मैं Iqra जी को सुन रहा था, उन्हें एजुकेशन पे बहुत अच्छी बात कही कि एजुकेशन ही एजुकेशन बहुत ज़रूरी है, एजुकेशन होनी चाहिए। तो मुझे अच्छा लगा उनका वो वक्तव्य सुन के कि उन्हें जो है उस विषय पे बात की। आखिर बात तो करने वाला आया कोई उस उस विषय पे, विषय पे बात करो। प्रदीप जी भी आए और बात करें विषय पे, एजुकेशन के विषय पे, स्वास्थ्य के विषय पे बात करें। पर वो बंधे हुए हैं, पार्टी पार्टी नहीं चाहती है, क्योंकि इन लोगों की विचारधारा ऐसी बन चुकी है कि उन्हें पता है कि जिस दिन गरीब का बच्चा पढ़ लिख लिया तो तुम लोगों का तो पत्ता साफ हो जाएगा ना यहाँ से। बीजेपी को आप किसी भी ऐसे प्रदेश में देख लो जहाँ पर शिक्षा है, केरल के अंदर आज तक बीजेपी नहीं आई और आज के बाद भी नहीं आने की, क्योंकि वहाँ पे आपको पता है कितना एजुकेशन का रेशो कितना है।
हम्म हम्म
वहाँ पे 99% लोग जो है वो पढ़े लिखे लोग हैं, तो आज तक वहाँ से बीजेपी नहीं आएगी और आएगी भी नहीं वो, क्योंकि उन लोगों को पता है ये पूंजीवाद सोच के व्यक्ति हैं। अगर वो व्यक्ति इस तरीके से काम करेंगे तो ये लोग चाहते हैं कि एजुकेशन अगर हम इन लोगों को देंगे तो हम तो बर्बाद हो जाएंगे, इस वजह से जो है एजुकेशन को बाहर निकालते जा रहे हैं। अभी प्राइवेट प्राइवेटाइजेशन कर रहे हैं।
लेकिन जो, लेकिन जो जो जिन मुद्दों को लेकर भारतीय जनता पार्टी आई थी कि हम तो राम मंदिर बनाएंगे, तीन सौ सत्तर हटाएंगे, देश में नए नए विकास योजनाएं लेकर आएंगे, प्रधानमंत्री आवास योजना हो, किसान सम्मान निधि हो और बीमा लाभ योजना हो, इतनी सारी योजनाएं लेकर आ रहे, शौचालय लेकर आ गए, इतने सारे, जहाँ बिजली तक नहीं गई वहाँ बिजली पहुँचा दी। व्यवस्था ही देख लीजिए आप, जहाँ जाने में एक घंटा, दो घंटा, तीन घंटा, पाँच घंटे लगते थे, वहाँ आप दस दस पंद्रह पंद्रह बीस बीस मिनट के रास्ते कर दिए हैं। आप दिल्ली से चल दीजिए देहरादून के लिए दस घंटे लगेंगे आपको। अब वो ऐसा रोड बना रहे हैं, दो घंटे में आप देहरादून दिल्ली से।
हाँ, तो उसके लिए हमें टोल टैक्स भी तो देने पड़ रहे हैं। अगर मैं बस से जाता हूँ दिल्ली तो मुझे मात्र एक सौ पचास रुपये किराया देना पड़ता है अपने यहाँ से। अगर मैं गाड़ी के अंदर अपनी गाड़ी लेकर जाता हूँ तो मुझे चार सौ पचास रुपये तो टोल टैक्स देना पड़ता है। तो मुझ पर कोई एहसान नहीं कर रही है ना सरकार वो, कि मुझ पर एहसान कर दिया कि आपने अच्छे रोड बना दिए। भाई पैसा कौन दे रहा है उसका? पैसा तो मैं ही दे रहा हूँ ना उसका। तो उसके सर, उसका सरकार से कोई लेना देना नहीं है। रही बात राम मंदिर की, लोगों ने राम मंदिर पर वोट दिया, अच्छी बात है, राम मंदिर बनवा दिया। पर राम मंदिर से मैं ये जानना चाहता हूँ कि राम मंदिर से क्या स्थिति सुधार होगा हमारा। तीन सौ सत्तर लोगों के अंदर ये भी बहुत बड़ी गलतफहमी है कि तीन सौ सत्तर हटा दी गई। तीन सौ सत्तर हटाई नहीं गई है, तीन सौ सत्तर के अंदर जो है प्रावधान चेंज किया गया है। और जब से देश आज़ाद हुआ अब तक जो है ऐसे बहुत लोग बने हैं जिसके लोगों के अंदर जो है बार बार चेंजेस आए हैं। तो लोगों को ये भी बहुत बड़ी गलतफहमी है कि तीन सौ सत्तर पूर्ण रूप से हट गया, तीन सौ सत्तर नहीं हटे है, उसके अंदर एक अनुच्छेद था, उस अनुच्छेद को जो है परिवर्तित कर दिया गया। तो लोगों को ये भी जानना बहुत जरूरी है। पर ये लोग जो है
मोदी जी का डंका भी तो दुनिया लोग कह रहे हैं जो उनको जानने पसंद करने वाले हैं कि पूरी दुनिया में डंका बज गया मोदी नाम का।
देखो, ये एडवर्टाइज का ज़माना है। अगर मैं आज बैठ के फेसबुक पे, यूट्यूब पे एक IT cell अपनी टीम बैठा दूं और लाखों करोड़ रुपए रोज के खर्च करूं तो मैं फेमस हो जाऊंगा। फेमस होने की क्या बात है इसमें? गाली देने वाले लोग फेमस हो जाते हैं दुनिया के अंदर। हर तरीके के हैं ना लोग तो देखने वाले, हर तरीके की विचारधारा के लोग हैं। तो फेमस होने के लिए नहीं ये वो कह सकते कि हम अगर फेमस हो गए तो फेमस तो पता नहीं, फेमस बहुत सारे एक्टर्स हैं, बहुत सारे वो हैं, उन्हें देश के लिए क्या किया जो वो फेमस हो गए। मैं आपको ऐसे ऐसे यूट्यूबर दिखा दूं जो गाली दे रहे हैं यूट्यूब पे बैठ के, वो फेमस हो गए। बताओ उनको क्या योगदान है इस देश के लिए, वो फेमस हो रहे हैं, लोग उनके भी फैन हैं, चाहने चाहने वाले हैं।
तो आप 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 क्या चाहते हैं मोदी जी को क्या करना चाहिए था? इतने पहले पहले ने क्या कर दिया, अब देख लो आप शांति व्यवस्था उत्तर प्रदेश की देख लो, पहले कितना क्राइम था, अब कितना क्राइम कम हो गया। दिन में गोली चल गई और शाम के टाइम पाँच बजे के बाद लोग अगर छः बजे कोई आ गया अंधेरे में तो लेने के लिए जाते थे चार चार बाइक। अब अकेले आओ, खाओ, खेलो, खूब नहाओ धो।
हाँ, ये बहुत अच्छा को सवाल कराया। ये ऐसा लगता है लोगों ने कि ये मोदी जी की कृपा से होया, पर वास्तविकता में नहीं लोग जाते।
जब Akhilesh Yadav जी की सरकार थी उस समय पे सौ नंबर किसने दिया, ये बताओ मुझे आप।
उन्होंने दिया Akhilesh Yadav जी ने।
ठीक, तो आपने पता होगा लगभग छप्पन सौ गाड़ियाँ निकाली थी उन्हें सौ नंबर की पूरे प्रदेश के अंदर पहले राउंड में, ठीक है।
हम्म। हम्म।
और वर्ल्ड में उसकी उस चीज़ की तारीफ हुई थी कि बहुत अच्छा आइडिया जो है Akhilesh Yadav जी लेके आए। अब जब चौराहे चौराहे पे पुलिस खड़ी होगी
हम्म।
तो क्राइम तो सीधी सी बात है कम होगा, लोगों के अंदर डर होगा कि एक फटदेसी में तो सौ नंबर पर कॉल करूँगा और ये आई खड़ी पाँच मिनट में पुलिस, तो वो उस डर की वजह से होया।
हम्म।
पर क्या किया इन लोगों ने, ऐसा एडवर्टाइजमेंट कराया उसका श्रेय भी अपने आप ले लिया। हाँ, मैं एक चीज़ ज़रूर कहना चाहूँगा कि इस चीज़ में बहुत पक्के हैं IT cell मामले में, जो कि कांग्रेस, सपा, बीएसपी नहीं कर पाई, इस चीज़ में बहुत पीछे रहेगी वो डिजिटल के मामले में। इन लोगों ने जितने काम करे Akhilesh Yadav जी ने सबका श्रेय अपने आप ले लिया। इन लोगों ने जितने काम नेहरू जी ने करे, मनमोहन सिंह जी ने करे, उनका सबका श्रेय अपने आप ले लिया।
हम्म।
एक कोई योजना हो उनकी, लगभग इन्हें जो है अपने पूरे कार्यकाल में, दस साल के कार्यकाल में दो सौ पैंसठ कुछ योजनाएं चलाई समथिंग, एक दिन मैं पढ़ रहा था, और उन सारी योजनाओं पे जो है इन्हें जो है मात्र अब तक बीस परसेंट काम किया।
हम्म।
तो ये योजना यो, योजना है कि ये योजना चलाते हैं, ये सिर्फ डिजिटलीकरण करें। एक योजना चलाएंगे उसको ढंढोरा पीट देंगे कि भाई हमने तो ये कर दिया, हमने वो कर दिया, हमने ये कर दिया। अब अभी आप कह रहे थे फसल बीमा योजना चला, अब कितने लोगों की फसल बर्बाद होगी, किसको मिला जी? अभी मैं एक रिपोर्ट पढ़ रहा था हाल ही में ही, अभी जो है रिपोर्ट पढ़ रहा था मैं, लोगों ने जो है अपना बीमा क्लेम क्लेम करने के लिए जो है कई कई साल लग गए, उनका जो है वो आ नहीं रहा। अब इतनी फुर्सत है किसान के पास में कि वो दो हज़ार रुपये का तो उसको क्लेम मिलेगा, वो तीन हज़ार रुपये का केस लड़ेगा, उसके ऊपर जाएगा, दस बार वो चक्कर लगा होगा अपने जिले के जाएगा, तब उसको वो क्लेम मिलेगा। तो किसको समय है इतना उसके लिए जाने के लिए? डायरेक्ट सिस्टम की व्यवस्था करनी चाहिए किसान के लिए, डायरेक्ट सिस्टम बनाना चाहिए। अगर उन लोगों को वाकई में ही खुद देना, क्या होता है पाँच सौ रुपये प्रति मंथ देते हैं सम्मान निधि, छः हज़ार रुपये महीना।
हम्म।
मेरे से बताओ किसका घर चलता है छः हज़ार रुपये साल से? छः हज़ार रुपये साल से मैं ये कहता हूँ कि एक बच्चे के अगर प्राइवेट स्कूल में आप पढ़ाते हैं तो उसकी दो महीने की फीस है छः हज़ार रुपये। छः हज़ार रुपये का तो बस्ता नहीं बनता आज के ज़माने में बच्चे का। अगर एक बच्चा पढ़ने के लिए जाता है तो अगर आठवीं सातवीं क्लास में बच्चा है तो उसका दस से ग्यारह हज़ार रुपये का तो बस्ता बंद है।
हम्म।
बताओ छः हज़ार रुपये में क्या लग रहा होन? अब ओले पड़े,
हम्म।
सारी फसल खराब होगी। हालांकि सुनने में आया कि माननीय मुख्यमंत्री जी ने जो है उसके उसमें जो है कुछ फैसले लिए हैं कि मिलेगा या नहीं मिलेगा, पर मुझे तो ऐसा लगता है कि सारी चुना, चुनावी जुमले हैं, मिलेगा, अब पता नहीं मिलेगा कि नहीं मिलेगा।
तो मुद्दे जो है वो धरातल के मुद्दे होने चाहिए। मुद्दे ऐसा होना चाहिए, मेरा मानना ही है, मेरा से तो लोगों से भी अपील है, जो आपकी ऑडियंस है, जो जनता है सुन रही है, मैं तो उन सबसे जो है निवेदन करता हूँ इस चीज़ का कि वो सब लोग जो है इस चीज़ को भूल जाए कि मेरा काम किया या नहीं किया, और कर देंगे, और बहुत हैं करने वाले उन कामों को, और नहीं भी करोगे वो खुद नहीं बढ़ जाएंगे। आप जो है अपनी बुनियादी उस पर काम करो। अगर मैं चाहता हूँ कि अगर आपका आपके देश के अंदर आपकी शिक्षा व्यवस्था अच्छी हो जाए, आपके देश के अंदर आपका स्वास्थ्य अच्छा हो जाए, तो आज के टाइम में जितनी भी इनकम है ना एक आम आदमी की, वो स्वास्थ्य और शिक्षा पे ख़त्म हो रही है। बच्चा, बच्चे को पढ़ाने के लिए और उसको अपने परिवार को जो है स्वस्थ रखने के लिए पूरी जीवन की पूंजी जो है वो ख़त्म हो जा रही है उसकी। अगर ये सरकार जो है अच्छे तरीके से करते, तो बहुत सारे देशों में फ्री हो रखी हैं दोनों चीज़ें, बहुत सारे देशों में ट्रांसपोर्ट भी फ्री हो रखा है। अगर ये अच्छी अच्छी चीज़ें सरकार कर दे तो मुझे नहीं लगता है कि किसानों को कोई एक भी रुपया देने की जरूरत नहीं है। मैं ये कहता हूँ, जो आज किसानों को ये कहते हैं कि ये कर्ज माफ कर दो, वो कर दो, एक बार कर दो आप उनका, और उसके बाद में ये सारी सुविधाएं दे दो, आपको जरूरत ही नहीं पड़ने की उनसे कुछ देने की, इतनी अच्छी व्यवस्था हो जाएगी।
हम्म, हम्म,
तो मतलब मेरा तो ये निवेदन है आपकी जनता से कि आप जो है शिक्षा पे वोट दें, आप जो है स्वास्थ्य पे वोट दें, आप बुनियादी और जड़ की जो फाउंडेशन होती है ना एक, उन चीज़ों पर वोट दें।
हम्म,
मैं तो बस ये कहना चाहूँगा।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और kairana loksabha को लेकर जो बातें हो रही थी वो लगभग साफ हो चुकी हैं। हम भी कोशिश करेंगे जनता से ये जानने की उनके बीच में क्या का काम हुए हैं, किस तरह के कार्यों पर जनता को वोट करना चाहिए और जो शिक्षा स्वास्थ्य के जो मुद्दे हैं उनको लेकर जनता क्या सोचती है। खैर, आप जुड़े रहिएगा Gaam Guhaand के साथ। जय हिंद, जय भारत।